ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं जो कि यक्षिणी साधना से संबंधित है। उसी श्रृंखला में आज बात करने जा रहे हैं यक्षिणी साधना और कुबेर मंत्र की। जिन यक्षिणियों की साधना केवल धन की आशा के लिए की जाती है, साधक केवल धन की आशा से जिस यक्षिणी की साधना करता है उसमें कुबेर मंत्र का पढ़ा जाना आवश्यक है। आज उसके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। हिंदू शास्त्रों में 36 यक्षिणियों की साधना का विधान है, जिसमें से 4 यक्षिणियों की साधना गुप्त है। इस तरह से कुल 32 यक्षिणियों की साधना की जाती है। यक्षिणी साधना सामान्य साधना नहीं है। अगर साधना विधान पूर्वक संपन्न की गई है तो यक्षिणी मनोकामना पूर्ति के लिए बाध्य होती है। यक्षिणियों को भगवान शिव की सेविका माना जाता है। यही कारण है कि यक्षिणी साधना के पूर्व भगवान शिव के मूल मंत्र ॐ नमः शिवाय या ॐ रुद्राय नमः स्वाहा के 5000 मंत्रों का जप करना अनिवार्य है। फिर भगवान शिव से इच्छित यक्षिणी की साधना की अनुमति ली जाती है। अब बात आती है कुबेर मंत्र के जप की। अगर साधक धन धान्य प्राप्त करने के उद्देश्य से यक्षिणी साधना कर रहा है तो उसे कुबेर मंत्र का जप करना अनिवार्य हो जाता है। कुबेर जी का मूल मंत्र ॐ वैश्रवणाय स्वाहा है। आमतौर से इसी का 5000 बार जप किया जाता है, पर अगर साधक श्रेष्ठ है तो वह कुबेर जी के अन्य प्रभावकारी मंत्रों का जाप भी कर सकता है। इसलिए धनदा यक्षिणियों की सिद्धि में कुबेर मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। इससे यक्षिणी साधना आसान हो जाती है। कुबेर जी के अन्य मंत्र हैं ओम श्रीम ओम ह्रीं श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। कुबेर जी का दूसरा प्रसिद्ध मंत्र है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्याधिपतये धन धान्या समृद्धि देहि दापय स्वाहा। इनमें से कोई भी मंत्र धनदा यक्षिणी साधना में प्रयोग किया जा सकता है। प्रस्तुत वीडियो का उद्देश्य भारत की लुप्तप्राय यक्षिणी साधना विधा की जानकारी देना है। यह वीडियो किसी को भी साधना के लिए प्रेरित नहीं करता। बिना योग्य गुरु के की गई कोई भी साधना शारीरिक व मानसिक क्षति पहुंचा सकती है। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।